हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सिचुएशन को कैसे संभालों? श्रेया मुझे तुमसे कुछ कहना है क्या हुआ? कुछ नहीं साथ नहीं, नहीं, कुछ तो हुआ है तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुम कुछ परेशान हो देखो एक पुरानी कहावत है अगर अगर खुद से परशानी सुल्जाना सको तो तो दोस्तों से शेयर कर लेते हैं तो कोई ना कोई रास्ता निकल आता है चाहो तुम मुझे बता सकती हो सब मैंने उनके दिल को बहुत दुखाया उन्हें बहुत थेस पोचाई है जबकि वो हमेशा इसी कोशिश में रहते हैं कि मैं खुश रहू बहुत परवा करते हैं मेरी उसे तो यही नहीं पता कि मैं किसे दोका दे रही उन्हें या अपने आपको अच्छली परवाद तो उसे तुमारी भी है हमेशा हमेशा तुमारे बारे में ही सोचता रहता है वो इग्जाक्ली सर फिर भी मैंने उन्हें कितना हर्ट किया सच तो यह है कि मुझे मुझे रिष्टों के सही माइने ही नहीं पता देखो श्रया मैं मैं जानता हूं तुम तुम एक बहुत अच्छी लड़की हूं तुम जो करोगी सही करोगी तुम, तुम कुछ गलत करी नहिए सकती सर मैं ने गलत किया है मैंने सिधात को कितनी तकलीफ पहुचाई है तुम मैंने उसे शादी के लिए रहन की थी अरे वो उसकी मंगे तर तो दूर की बात उसकी एक अच्छी दोस भी नहीं बन पाई मैं और वो वो बात है श्रेया लेकिन मैं करे रहा था कि दया जो दया सर्थ मैंने उन्हें भी कितनी तकलीफ पोँचाई है मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ कर रही हो तोमारे दिल में नहीं है जबकि तुम्हे वो करना चाहिए जो तुमारे दिल में है अपने अपने देल की आवा़ष को वही करूश रेया जो तुमारे दिल कहता है है? श्राइट संँ मैं अपने देल की आवा़ष को thank you sir आण... हुँ... क्यागरू! क्यागरू! यह... यह तो बंटी की चीक है सम्राट अंकल आप? अंकल नहीं बंजे मामा तुम्हारा प्यारा मामा मेरे दुलारे बंजे बंटी आचा एह! कौन है? सम्राट! कुम! रुजा! कुम! कुम! प्रेणी, छोड़ो आप! रुजा! रुजा! बच्चे लो, सब फीको तुम लोग? कौन थाओ? उंके... वो सम्राट अंके लुजा केना है थे? अडे, तेरी की कफ़ागता है रह! अरे, छोड़ो मेरे! कुम! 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 प्रेणी बोलने वाले थे ना तुम? है, सिफी साब! आप तो से सब जानते हैं, लेकिन, आपको मिला घाँ से? रॉक स्टार टोनी के घर से मिला! ओ! तो रॉक स्टार टोनी के घर मेरे? है, तो उसने चुडाया था मेरा लक्की सिक्का! हाँ! मगर उसका लक्क खरब था! मार दिया तुमने उसे! क्याँ? निनी साब, मैंने, मैंने किसी को नहीं मारा साब! जब! तुम रॉक स्टार टोनी के घर में गये और उसे मार डा रहा! मगर तुम्हारी बदकिस्मती ये सिक्का, तुम्हारा लक्की सिक्का वहीं पे गिर गया! मैंने साब, कौन है ये रॉक स्टार टोनी? मैं तुम्हारा जानता है और मैं किसी को क्यो मार वहा? इसलिए क्योंकि युक्चे मरवाने में तुम्हारा यहाथ है और शायदे किसी को पता भी नहीं चलता लिकिन यी सिक्का यसी ने पता दिया है तो क्यों मारा लोक सार टोनी को? अ लक्की सिके कस्म, साब मैंने किसी पको नहीं मारा है मैं किसी को अ क्यों मार वार इसे नहीं मानौगे तू ले जाह वे झालद ciao मैं नंत भूब, साथ, सब מ... मैं आ मैं बतातो तो किसीन मुझे मारने के लिए बोला था साथ मैं ने काहा कि मैं कै को व्रोड हो पर उसने ऎखा कि मैं अक स्टार्टोटो नेगो मार दूगा तो बदले मुझे बंटी के दे दैंगी सब बंटी तुम्हें दे देगा, उसने कहा था, कौन है ये, जिसने कहा था तुम्हें, कौन है ये, बता जल्दी सवो, सिमरन साब दियागी सेकेटरी साब सिमरन तो सिमरन की कहने पर तुम, बंटी को मारने आय थे न, साब, मैं अपनी जान दे दूँगा, साब, बंटी को कुछ नहीं होने दूगा, साब वो तो मेरा आन दाता है, साब, भागय भी दाता अच्छा तो फिर तुम बंटी के कमरे में क्यो गई थे, इस चाते पर जहरिला डाट लगा के न, साब, मैं उसे समझाने काया था, साब कि वो राजी हो जाए मेरे साथ रहने के लिए जहरिला डाट से उसे मार कर समझाने वाली थे तुम न, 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 साब, यह जहरिला डाट नहीं था, साब वो इसको लगाने से आदमी थोड़ी देर के लिए सो जाता है, साब पिर मुझे ये था कि बंटी मेरी बात नहीं माने गा तो मैं चुपचा पुठा के साथ ले जाओंगा साफ और बंटी की सारी जायदात हडब लूगा क्यों सब मैं ओपर से नेशे तक करजे में डुगा हो सब सुभे से शाम तक फोन आते साब करजधार हो कि मैंने करज ने च मामा माम आपकर दूशा अब कॉन आ गया जब जल्दी होती है तब ही लोग आ जाते है देखती हूँ देखती हूँ और दूशा कोलो CID अगई कहीं ने मेरे बारे में सब परता तो नी चल गया सर मेरे जान पो खट्र है एजर और मजानता हूँ कि CID वाले ही मेरे जान पचा सकते हैं यह प्र हमला कभग आपने हैं आज ही हुआ यह हमला लेकिन इससे पहले ही काई बार उन लोगों ने मुझे मारना की कोशिश किया सकता हूँ मेरे घर तक पहुच गये वो लो आप पर यह हमले कब से हो रहे हैं सबसे आप लोगों ने विशाल भाई साप के केस की चानमी ने शुरू की तब से अच्छा लेकिन क्यों क्यों कोई मारना चाहेगा आपको पता नहीं सब क्यों मारना चाहते हैं मुझे लेकिन मुझे पता है खुनी को लगता है कि तुम विशाल के खुन के बारे में कुछ जानते हो जो उसके लिए खत्रा हो सकता है इसलिए वो तुम्हे मारना चाहता है Simran, दरवाजा खुलो Simran यह क्या? वाग श्रिया वंच देख उश्यादो यहां से अभी भागिये अगर आगर विशाल के खुन के बारे में हमसे अभी भी कुछ उपा रहे हैं तो हमें बता तीछे हम आपकी पूरी मदद करेंगे मैं सच क्या रहो मेडम कुछ नहीं सी पाल में आप लोगों से और इसना पितने के बाद मैं आपसे जूट क्यू बोलूँगा कोई बात नहीं आप बेफिकर होके कर जाएए कुछ नहीं होगा आपको आप हमारी निग्रानी में लाएंगे सर आला वोटल की केसलिस मेल गही सर गुड़ देखते हैं इस विशाल के साथ कौन थेरा था वोचलाला में कि विशाल जब जब होटल में ठहरा था उस वक्त होटल में और कौन-कौन से गेश्टे सब की लिस्ट बना लेते हैं यह सर और उनके ठहरने की तारीक के साथ-साथ उनके चेक-इन टाइम और चेक-आउट टाइम भी नोट करना पड़ेगा जी सर यह सर नहीं जितने भी इंफर्मेशन हैं हम लोग सब खलेक करता है सर जैसे ही कुछ पता चलता आपको इंफर्म करता है यह सर यह सर इस केतन तक पहुंचेंगे कैसे हैं होटल आला में जाओ पता करो इसके बारे में जो भी जानकारी मिलती है निकालो सर यह केतन एक बिजनिसमेन है और अकसर काम के सिल्सेले में जब भी पुणे आते है तो हमारे होटल में आकर रुखते है और जब से विशाल ने आपके होटल में आना बंद किया है मैं से केतन ने भी आना छोड़ दिया राइट जी सर पिछले तीन मेने से तो यहां नहीं आये अचे सर केतन की फोटो मिल सेथे हैं सर फोटो अरे जब आपके होटल में को याता है रहने के लिए ता आप उससे आईडी प्रूफ लेते हो ना वो दिखाव ओके सर ओमाइग गॉड ओमाइग गॉड ओमाइग गॉड सरी तो पहरुप्या निखला यहां यह वीर ही केतन है और इस होटल में यह नाम बदल कर आरा था हो सकता है कि यह विशाल का पीछा कर रहा हूँ या फिर विशाल के साथ मिलकर कोई साजिश पर हमारे सामने जराफत कर ना टक बस एक बार मेरा काम हो जाए उसके बाद तो मैं फुर हाहा हाहा किसी बात का डरीना हो, किस पर अमला होनुगा लहा है हाँ किस थाउस में तो गिर्णगड़ा रहा था यह से बार निकलते ही कोई से मार देगी अगर यह सच भोल रहा है खुनी इस पर अमला करने जरूर आएगा करन तो स्काव में कभी बड़ा नहीं होता तो ऐसे ही किसी होस्टेल में जिन्दगी भर पड़ता रहता, कितना अच्छा होता बात तो ठीक है सर आपकी लेकिन तर आपसे मुलाकात कैसे हो पाती आँ यह बात तो है, मैंने सोचा ही नहीं मेरी वाइप का फोन है, तुम इधर ही रहना, मैं आपी आया, हलो मेरे साथ यह साथ ही हो रहा है क्या करूँ कुछ तो करना पड़ेगा भार जाना है भार से एड़ी वजा अग्दर्स कड़ें को लो मुझे जाना ही भी देगे और पर मैंने कुछ बता भी लिए सकता क्या करूँ, कुछ तो करना पड़ेगा बंटी, मैं निचे खड़ा हूँ जल्दी आओ, राहूल राहूल निचे पोच गया तो मैं केसे जाओं प्रेडी अंकल दोख लगी है यह कुन करना उनकल को क्या कोँगा यह बगवाँ, कुछ तो करो अरे प्रेडी सर, कहा रहे गए आप आपीजी से बात हुई न, सब ठीक तो है वाइब का फोन आया ठीक कैसे हो सकता सब कुछ यह, क्या हुँआ सर यह बता हुँआ से बात करते हैं प्रेड बात्रूम में तालागा किसी ने बाहर से दर्वाजबान कर दिया तो मैं अंदर अख यह हो जल्दी आओ ओके सर, मैं अभी आता हूँ अभी आता हूँ प्राहुँट यह हुआ, मुझे भेज करें इतनी देड क्यों लगा दिया करूँ जा करूँ जैसे तू निकला, मैंने देखा दर्वासे के आपार फ्रेडी यंकर और करने अंकर खड़ें, बहुत मुश्कल से भाग काया हूँ लेकें जाना को है? चल, पताता हूँ, कुछ पता करेंगा है उचल? राहूल, वाहसे मुचल, वाहसे कोई आजाएगा यासे चल वाहन थम? यह रम मौट मुझे, मुझे के मैंने काते हूँ, मैंने दुमारे केभी गणाए बच्चा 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 बच्च । । । । । । । । । सर, हमें अभी पीछा करना चाहिए पीछा करेंगे पुर्वी क्योंकि यही हमें खोनी तक लेके जाएगा मैं यह बंटी के लिए लांगे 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 सर, बंटी और राहूल कमरे में नहीं है क्या, हासर, यह पेपर देखिए बंटी, मैं नीचे खड़ा हूँ, जल्दी आओ क्ये खाए तोनों भी सबसे पहले दोनों को ढूणना पड़ेगा ढूणो, फ़िल जो सब लो अरे सुनो, तुमने राहूल और बंटी को कहीं बाहर जाते हुए देखा बंटी और राहूल अपने कमरे में नीचे तुमने नवार जाते हुए देखा राहूल और बंटी को है तुमने नवार जाते हुए देखा राहूल और बंटी को है तुमने नवार जाते हुए देखा राहूल और बंटी को है तुमने राहूल और बंटी को देखा है तुमन तुम्हारे होस्टेल के बच्चे राउल और बंटी यह देखो चिति छोड़ कर गए वह तो दोने इधर दिवार कूच कर भागें यह दिवार कूच कर भागें हैं तो तुम्हें रोका क्यों ने उनको सब मैंने रोकने कोशिश की जब तक मैं उनके पास पहुंचता वो कर गए वह दो आए है रहुल में यहीं वह गर है कि दूब इद को यकीन है दो यहीं वह दो हमें ना जब तु यहीं रहा चल चल कर देख तो अ वीर जाक आ रहा है देखते हैं इसके चाल से तो लगता है यह कोई बड़ा कार्णामा करने वाला है टारे जाती हैं इसके उड़ा कार्णामा करने वाल एक जा को रहा है शुर्व का थैंग तो और भी को ड़ाए है यह यह तुम्हार पार पार अजिए निए तो यह जो पोसक्ता है तो सक्का एंग ने किनो वाचमन कहरा था कि झून्हीं भागते ने ने भागते पह देखा अर फिर उन दोनों बेखा कि साथ कोई में नहीं नहीं था है। इस अटो हो ज़से पूछे अगर इस तरफ गया हो ते जरूर देखा होगा। अलो एक मिदा औट ओटो यहीं सतरफ दो बच्चों को जाते हुए देखा तम्हें हैं यहां सब, इधर ते बागते हुए आए आए थे लोग, कफी घपराय हुए लगए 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 था, मेरा ओड़र को और बारा नम्मर ले ले जाने को बोला मरेस तुमने बच्छों को वहाँ पर छोड़ा? हाँ, छोड़ा मैं चलो जेखो कहां पर एबारा नम्मर जाने से कोई फाइदा नहीं है अब क्यों, क्यों फाइदा नहीं? सफेद कलर की, बेंजी गार आई और एक मेडम उसमें बिठा के लिए लोगँ सफेद कलर की? बेंजी, यह तो शनया की गाड़ी है तो शनया के साथ के एलिओ, शनया लिक रगई कोई, कोई भी नहीं है चला अच्छा है, मेरा बाल तो यहीं पड़ा है और मुझे क्या चाहिए, अच्छा है, अच्छा है, तुम, तुम ऐसे यह बेरे पास आते रहो, मैं अपना मों बंद रखोंगा वावीर, वाव, क्या कमाल का आइडिया निकाला है, पैसे कमाने के लिए, वाव, अरे महत करके तो, इस जरम क्या दस जरम तक भी तिक कमाई नहीं कर सकता था, तु, वाव, बस, एक दो मोटे मोटे लोग को फसाओ, और एश के जिन्दगी गुजारो, वाव, वाव, वाव क्या क्या कुआет, बस, वाव, वाव, भीया कुआए, झाम क्या रखू― फ्ली, वाव, भीया कुआए. नहीं मेरा वहम होगा वहम होगा मेरा सब गोली चलने के आवाज कहीं पर तो गोली नहीं चलिए सर कर देखो किसी ने उस अवेट गाड़ी देखिया क्या है हां सर आप इस आदमी ने इस गाड़ी को दिखा है किस तरफ गई हो सर वो गाड़ी बहुत स्पीड में उस सुंसान रास्ते की तरफ गई थी चाँ देखो गाड़े में दो बच्चे थे क्या देखा दुमने बच्चों को वो मैंने ने देखा सर गाड़ी बहुत स्वीड में थी कोई बात को गाड़ी देखो आप है आपर गेट बात यहां आप को अगके में देखे और नहीं अगरे नह रास्ते में शनाय की और दूपर आप यहां पर है वही तो गई कहा कार क्या आसमान खा गया है जमीन निगल गई सर अब तो सिर्फ यह घर बचा है हाँ चलो चल कर देखते हैं तया तुम और पंकर यह सरफ जाओ हम लोग इस सरफ जाते हैं सर कर था यहां दो कर दो आए डे जाओ अगर तुम्हें छोड़ेंगे नहीं सियाड़ी यहां कभी नहीं पहुँच पाएगी लग ग बतुछ गुरसू नहां है नहां है ठाहूर करना पार नहां है, यहांग है बतुछし है, पुछ बतुछ लग भुब प्रप भुप और हम थोड़ी देल में तुम दोनों को वहां भेंज देंगे जहां तुम दोनों को होना चाहिए कियो बन करके रखाया आप दोग ने हमें यहां कहा लेकर जाने वाले आप लोग हमें राहूल चिंता मत कर बहुत जिल से एडियों के लाजाएंगे और पकड़ लेंगे इन लोगो को अबे चुप। क्या सेडी सेडी लगारका है इसेडी बाले तोट है हैं हाँ आए तोट है तोट होगे अब नहीं करूंगा तुमारा तुमारा कभी नहीं करूंगाँ अब फ्रवुज सब्सोड़ दूगा स... स... सबचूरूँ मैं! मैं? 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 ज... जाउं? मैं? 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 जाटन मैं? हा? आस ब्हु छाहूफ ब्ण्नी क смог काउ म आफ हाई चलो ? Simran madam क्यों ? ग्यों कर रही थी अता ? Sir वो यह सब मैं किसी के कहने पर कर रही थी किसी के कहने पर क्या ? किसके कहने पर कियथ ? वो वो अभ है यहीं पर है कि अ हमाय कि अच्छो अंह्गों अक्रश हो अपमलिगा कि अंप्ली यप कोई कोई जो भारने चानधा है offers चाहला है इस यह कर दो की तो हम अच्छा तो तुम हो इसके पीछ आप बड़ी कंपणी चुलाने वाली गोलीभी चलाती है कर दो जएकार प्रूब कर दो लिए हाग्दाना का नासर हुआ हाग्छ। C.I.D. D.I.G. अब हम तुम्हारा दिया जलाएंगे C.I.D. ब्यूरो में बहुत हो गया तुम्हारा तमाशा बताओ क्यों अगवा किया तुम्हें राउल अर्बंटी को अगवाते मेरे भारे में सब बता जरद्या था मुझे डाद था करि में लोगो को मेरे भारेमी सब कुत बता रहाँ धे ृण राख्व वो तुम्हें थुम्हें घूम्हें वाथ य कजया था क्या है अप्टी विया तुम्हें संदाप reader जो दिया हंडी के साथ ही था मैं दिया हंडी को फोन बात करते हुशना का रंवाज है देखो रंगा, मेरी बात समझने की कोशिश करो हाँ, वो मेरा ही अग्मी था इसलिए मैंने रंगा को कहा था कि वो किसी भी तरहा बंटी को मेरे पास भीज़वाती है चल, चल, बंटी, जल्दी चल, अगर आज भी ट्यूशन के लिए लेटो का रहा तीचे बहुत डाठीगी, चल बंटी, रुख बोलो, क्या है? बंटी, बेटा, मुझे तुम्हे एक बहुत जरूरी बात बतानी है अगर तुम सुनोगे तो तुम भी परेशान हो जाओगा नए अंकल, मैं परेशान नहीं होगा आज भी कोई नया रष्टतार मिलना आया होगा बंटी, वो बात नहीं है, दूसरी बात है, तुमारे ACP अंकल पर क्या? ACP अंकल को क्या? तुमारे ACP अंकल पर बहुत बड़ा हमला होने वाला है जूट न बोल अंकल, जूट बोलना अच्छे बात नहीं है बंटी, जूट नहीं कसम से मैं सच बोल रहा हूँ मैंने अपने कानों से खुद सुना है कि उन पर बहुत बड़ा हमला होने वाला है किससे सुना, कौन करने वाला है हम्रा? ये सब मुझे नहीं पता, तुम्हे काम करो, तुम दिया अंटी के पास जाओ, उन्हें सब मालूम है, और वो भी बहुत परेशान है इसे प्यों अंकल पर हम्रा कौन करने वाला है? मुझे पता लगाना होगा, दिया अंटी के पास जाना होगा बंटी, ये बात तुने मुझे क्यों चुपाई? थांगा ने मुझे मना क्या था, उसनो बहुत है कि ये बात किससे में मताना, आप चाहगे नहीं क्योंकि आपकी जान को खत्रा है, और वो कोई नहीं रुपाईगा एगा फ्रेंगा थांटी, थेंक्यो बटा, लेकिन देखो बटा, आएंधा कभी भी कोई भी बात मुझे जुरूर बताना है अब ये बताओ कि तुमने योग की जान क्यूंडी, वो तो तुम्हारा पती था कॉन पती, किसका पती, वो तो बस नेरा पती होने का नाटक कर रहा था उम्हें टुकड़ों पर बलता था, और एसो कि नी मुझे ही मारने का प्लैन बना रहा था इस गदार को मारती नहीं, और क्या करती मैं? जुर्म करने का नशा हो गया तुम्हें ये सारा नशा उतर जाएगा जेल की सलाकों के पीछे ये तो कियाना जी, क्या भी कड़ा था विचाल में? उसकी जान क्यों ली? मैं तो उसे प्यार करती थी, शादी करना चाहती थी उससे पर वो, वो उससे शादी नहीं करना चाहता था मेरे प्यार की कोई कदर ही नहीं थी उसे तो मार रा ला विचाल जरा भी सोचनल उसके बेटे राहुल के बारे में? तो क्या करती, किपनी वार समझाया था मेरे उसे, उस जिम्भी में विशाल को सिर्फ समझाने के लिए ही गई थी, पर उसकी बातों से मुझे गुस्सा आ गया, मैं अपना आपा खो बैठी, और वार कर दिया उसके सरपन, लेकिन वो बच गया, तो में डर लगा कि तुम पक् पता चल गया था, तो वो विशाल को ब्लाकमिल करता रहा, और जब विशाल मारा गया, तो वो मुझे ब्लाकमिल करके, उससे पैसे एकता रहा, मुझे डर था, कि उसे ये पता चल गया है, कि मैंने विशाल को बरवाया है, तुम्हारे कि एक इस सजा तो तो तुमें जरूर मिलेगी, समझी, ले जाओ इन दोनों को थेंकियो उंकल, और अंकल राहुल राहुल की चिंता मत करो बेटा, उसका खयाल हम रखेंगे तस तुम अच्छी तरह से पढ़ाई करो और अच्छे इंसान बनो क्या हो अभी जी, तुमने इसे अजाना क्यों बुला लिया अरे अगो, कुछ बात करनी थे तो मैं वो श्रेया के बारे में श्रेया क्यों बारे, वो वो ठीक टु है ना? यह ने, ठीक है, आमिन, है भी और और नहीं भी है है, इसका क्या मतला है? मतब मैं उसे मिला था, तो वो कह रही थी कि क्यार वो सिदार्थ बहुत नाराज है उससे क्यों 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 कुछ हुआ क्या? अग्छले, क्या विसके वे खुछ नहीं हो? यह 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 शाली आपकी मर्जी के खिलाफ हो रही है? मुझे इस पारे में इसमद कोई बात नहीं करनी अब उसको लगता है कि तुम्हारी वजे से शिदार्थ नाराज है मैंने मैंने समझाने की कोशिक की लेकिन मेरी वजे से? नहीं मेरी वजे से उन दोनों के उन दोनों के रिष्टे में दरार नहीं पढ़नी चाहिए में मन शेया से बात करूंँ आई ऩो जो हो कि लिग दो डुट अज दो 107 को शुट सब्स्राइब प्चाल मेंचेक युट कि लुट कि अभसा tek आपने मुझे इतनी जल्दी यहां क्यों बलाया है? वो... श्रिया मुझे तुमसे कुछ अकेले में बात करनी थे मुझे से... अकेले में? हाँ... एक्शली वो... कुछ जरूरी बात थे जरूरी बात के लिए थोड़ी देड नहीं हो बही है श्रिया मेरी बात सुनो कहिए ना सुन आप मेरे सीनियर आपका हर ओडर मुझे सुनना ही पड़ेगा प्लीज श्रिया अब ये इशिक वे शिकायत का बत नहीं है मैं चाहता हूं कि तुम तुम सिदार को जाकर बतादा सिदार को जाकर बतादा सिदार को जा बतादा और क्यों क्यों कि श्रिया मैं नहीं चाहता कि मेरी वज़े से तुमारे जिंदेगी में कोई तकलीफ हो आपकी वज़े से श्रिया देखो सिदार को श्रिया देखो जो शुरू होने से तेल ही खतम हो गया यह खतम कर दिया गया मैं बस यह कहना चाहता हूं श्या के लिखो तुम और सिदाद एक नई जिंदगी की शुरुआत करने बाले हो तो तुम सब कुछ उसे सच बता दो ताके बात में तुम्हे कोई परिशानी नो बस डॉन वारी सां मैं इस सिच्वेशन को कैसे हनल कर दा है उची तरह जानकी है आप इसके बीच में आज परिशान मत होए यह परिशान क्यों नो हो? अब क्यों परिशान होना चाहते? क्यु.. क्यूंकि मुझे तुम्हारी चंता है? मुझे तुम्हारी प्रिकर है? किस रिष्टे से? वो... वो... एक दोस्त की हैसियत से दोस्त की हैसियत से सर... श्याँ आप सच में चाहते हैं, मैं सिद्दात से जाकर बात करूँ अश्याँ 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 वो अँआ आज बहुत खुशी का दिन क्योंकि आज से अर्जुन एसीप सर के साथ रहेगा और हमारी CID टीम को अर्जुन जैसा प्यारा साथ दोस्त मिल गया है एक मिनिट मैं में बहुत खशूप कि मुझे एक परिवार मिल गया एसीप अंकल जैसे पापा मिल गए मैं आज साथ में अरते हैं एसीप अंकल जैसे पापा नहीं पापा ही अजसे मैं तुम्हारा पापा अर तुम मेरे बेटे तुम मेरे साथ ही रहोगे आजसे कई नहीं जाऊंगे एस्टा तुम रोक्यो रहो आज और भूके गादेन तहीं तो खुशी क्या से हुआ है एक मिनट इस मौके पर आप कुछ कटके रहेगा डॉक्री सार, आज भी आप कुछ काटने मिटने के बात कर रहे हैं ने पंकाज, हम आदमी ऐसे हैं, काटने पीटने के बात जरूर होगी और कुछ कटके जरूर रहेगा मगड क्या? केक कटेगा, और क्या? बंटी वेटा, आज से तुम पूरे C.I.D. परिवार के हमारे हम सब के वेल्कम टु C.I.D. परिवार हालो किसे यह बताएए ना के खुशी के मौके पर केक यू काटते हैं वो इसलिए पंकाज के खुशियां आती रहें केक कटते रहें और सब के मूँ मीठे होते रहें हाहाहा सुनो, डांस के रहेंगे हाहा में लेग में में झाल